उस्ट्रासन की ओर बढ़ेंगे इसके लिए सबसे पहले आप आहिस्ता से घुटनों के बल खड़े हो जाएं अब अपने दोदों हाथों को कमर पर इस प्रकार रखें कि आपकी उंगलियां जमीन की ओर हो ध्यान रखें कि आपकी कोहनी एवं कंधे समानांतर हो और आपकी जांगी जमीन से बराबर 90 डिग्री पर हो अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी वीड के निचले हिस्से की ओर से पीछे की ओर जुके सर को इतना जुका है कि आपको आपकी गर्दन की मानस्पेशियों पर खिचाओ मैसूस हो इस आसन को अर्द उस्ट्राशन कहते हैं अब हम अर्द उस्ट्राशन से उस्ट्राशन की ओर बढ़ेंगे जिसके लिए धीरे धीरे सांस बाहर छोडते हुए ताहिने हाथ से ताहिनी एडी और बाए हाथ से बाई एडी को पकड़े ठ्यान रखे कि पीछे जुकते समय गर्दन को जटका ना लगे सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े इस थिती में दस से तीस सेकेंड तक रहे उस्ट्राशन से पीट और गर्दन की मांस पेशिया मजबूत होती है ये आसन सर और सीने में रक्त संचार को बेहतर बनाता है इस आसन को करने से द्रिष्टी में सुधार होता है ये पेट और पूलों की चर्वी घटाने में मदद करता है यदि आपको हर्निया, चक्कर या गठिया की शिकायत हो तो ये आसन ना करें रिदय रोग और उच्चर अक्तचाप के रोगी ये आसन ना करें अगर आपके पेट में चोट लगी हो या आप गर्ववती हो तो भी ये आसन ना करें दस से तीस सेकेंड इस आसन में रहने के बाद अब आप एक लंबी गहरी सांस लें और धीरे से अपनी गर्दन को सामान्य करते हुए अपनी कमर को सीधा करें और वापस अपनी एडियों पर बैठते हुए वजरासन की स्थिती में आ जाएं और अब वजरासन में हैं सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें उश्टरासन को न्यमित रूप से करने पर आप कब्स जो की शरीर के कई अन्य रोगों का कारण होता है उससे हमेशा के लिए छुटकारा पाकर एक स्वस्त जीवन व्यतीत कर सकते हैं